सब्सक्राइब करें हमारे gk institute YouTube channel को, साथ ही बेल आइकन दबाएं जिससे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
नमस्कार दोस्तों, gk institute के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हमारे पास MI company का 32 इंच का एक LED TV आया है, जिसका मॉडल नंबर और बाकी डिटेल आप साइड में देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको इसकी प्रॉब्लम दिखाते हैं। तो हम लोग पावर इन करेंगे और आप देखेंगे यहाँ पर स्टैंड बाई लाइट आ रही है और ये कुछ देर में ऑफ हो जाएगी और उसके बाद हम लोग सेट को ऑन ऑफ करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप देख रहे हैं ये सेट जो है स्टैंड बाई से रिलीज नहीं हो रहा है। इसके अंदर इसी प्रॉब्लम में हमने इसको रिसीव किया है। चलिए इसे ओपन करके दिखाते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। चलिए आपको बताते हैं किस तरह से इस LED को स्टेप बाय स्टेप हम लोग रिपेयर कर सकते हैं। यदि आप हमारे यहाँ से ऑनलाइन या ऑफलाइन ट्रेनिंग लेना चाहते हैं और साथ ही आप ट्रेनिंग की डेट पता करना चाहते हैं तो नीचे दिए नंबर पर कॉल या SMS कर सकते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी, वहाँ पे अपना फॉर्म भर सकते हैं। हमारी टीम जल्दी आपसे संपर्क करेगी। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग पावर डिस्कनेक्ट करते हैं और अब आपको इसे हम लोग ओपन करके दिखाते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये LED first time ही ओपन हो रहा है, क्योंकि इस पर जो है कंपनी सील भी लगा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो चलिए इसे ओपन करके फिर आपको दिखाते हैं इसकी फिजिकल क्या कंडीशन है। चलिए इसको हम लोग साइड से रख देते हैं और आप देख सकते हैं। चलिए इसको हम लोग पहले बेसिक क्लीन करते हैं और फिर इसको एक बार अच्छे से हम लोग चेक करेंगे क्या कंडीशन है। देखिए इसमें आप देख सकते हैं किस तरह की जो है डस्ट आपको दिखाई दे रही है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसको हमने क्लीन कर लिया है और अब हम जो है इसकी बेसिक सप्लाई चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर को हम लोग 20 वोल्ट DC range पर रखेंगे और उसका देख इनको कॉमन ग्राउंड करेंगे। तो हम लोग पावर इन करते हैं और देखते हैं कि सबसे पहले हमें जो शॉर्ट की डायोड पे 12 वोल्ट मिलना चाहिए वो परफेक्टली मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, कोई फ्लक्चुएशन तो नहीं है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 12 वोल्ट हमें परफेक्टली मिल रहा है, तो हमारा पावर सेक्शन लगभग हम ठीक मान सकते हैं। उसके बाद आप नॉर्मल तरीके से आप रिपेयर करें या कोई डाटा शीट आपके पास नहीं है या कोई वोल्टेज चार्ट भी आपके पास नहीं है, तो आप देखते हैं 1 2 3 4 5 6 और 7 और 8, ये 8 रेगुलेटर आपको दिखाई दे रहे हैं, जो कि आप समझ सकते हैं कि ये रेगुलेटर किस सेक्शन के लिए है। और ये एक ड्यूल रेगुलेटर IC है 1833, ठीक है। तो इसका डिटेल हमने काफ़ी वीडियो में बताया हुआ है। तो ये ड्यूल सप्लाई इन करेगी और ड्यूल आउट करेगी। तो आपको सभी के इनपुट और आउटपुट चेक करने हैं, जिससे आपको ये आइडिया लग जाएगा कि हमारे सारे रेगुलेटर सेक्शन काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो बेसिकली हम चेक करते हैं, तो आप देखिए यहाँ चेक कीजिए, आप अभी आपको यहाँ पे कोई सप्लाई नहीं मिल रही, जबकि इसके इनपुट में आप देखेंगे 12 वोल्ट आपको मिल रहे हैं। सेकंड रेगुलेटर में हम लोग आते हैं, यहाँ चेक करते हैं 5 वोल्ट इन मिल रहा है और आउटपुट भी हमको 3.3 मिल रहा है। थर्ड रेगुलेटर में हम लोग आते हैं, यहाँ पर आप देखिए 12 वोल्ट आपको मिल रहा है और आउटपुट में भी आपको यहाँ पे सप्लाई देखिए 0.9 वोल्ट मिल रही है, जो कि एंड्रॉयड में आपको दिखाई देती है। उसके अलावा हम यहाँ देखेंगे इनपुट चेक करेंगे रेगुलेटर से 12 वोल्ट और आउटपुट इस कॉइल पे हम लोग चेक करेंगे 5 वोल्ट, वो भी हमें मिल रहा है। उसके बाद हम लोग इस रेगुलेटर को चेक करेंगे, 5 वोल्ट यहाँ इन मिल रहा है और आउटपुट हमें यहाँ पे नहीं मिल रहा है। उसके बाद यहाँ चेक करेंगे, यहाँ पे ड्यूल सप्लाई इन होने चाहिए, लेकिन वो होगी स्टैंड बाई के बाद। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो है सप्लाई मिलनी चाहिए, देखिए यहाँ नहीं है, ये पिन ग्राउंड है और यहाँ पे भी सप्लाई नहीं मिल रही है और बेसिकली आपको यहाँ पर नहीं मिल रही है। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें चेक करना है कि सप्लाई आकर जा तो नहीं रही है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पावर डिस्कनेक्ट करना होगा और पहले से ही लगा के रखना होगा रेगुलेटर पे। एक हमें इसे चेक करना है क्योंकि आउटपुट यहाँ पे नहीं मिल रहा था और एक यहाँ पर आउटपुट हमें नहीं मिल रहा था, बाकी सबका आउटपुट मिल रहा है और इसको तो आपको बाद में मिलेगा। तो यहाँ हम लगा के रखते हैं, पावर इन करते हैं, देखिए 1.5, यानी ये रेगुलेटर 1.5 के लिए वर्क कर रहा है, जो कि आकर जा रहे हैं, देखिए चले गए। अब हम लोग सेकंड इसको चेक करते हैं, तो आपको आइडिया होना चाहिए कि ये भी आपको एक लोअर वोल्टेज ही मिलेगी। तो पावर इन करते हैं और मीटर तब देखिए 1 वोल्ट, और देखते हैं थोड़ी देर रहते हैं और ये फिर चले जाते हैं। ये वही टाइमिंग है जितनी देर में हमारा स्टैंड बाई लाइट बनी रहती है, उसके बाद ये जैसे रिलीज होने की कोशिश करता है तो ये सप्लाई चली जाती है। तो जैसे आप देख सकते हैं इस रेगुलेटर पे आपको 5 वोल्ट इन मिलना चाहिए। तो हम लोग चेक करते हैं, देखिए 5 वोल्ट यहाँ पे इन हो रहा है और ये कुछ देर में चला जाएगा, देखिए चला गया। और सेम 3.3 भी आपको यहाँ पर मिलना चाहिए, लेकिन वो भी आप देखेंगे कुछ देर बाद वो भी चला जाएगा। एक बार हम लोग फिर से डिस्कनेक्ट करते हैं पावर को और इसको फिर से लगा देते हैं, देखिए, और ये काम नहीं कर रहा है। तो बेसिकली ये जो स्टैंड बाई के बाद जो सप्लाई है, जो कि यहाँ पर एक पी चैनल मॉसफेट लगे हुए हैं जिनकी सहायता से यहाँ इस रेगुलेटर को इनपुट मिलता है, और दूसरा 3.3 यहाँ पर एक जो है पी चैनल मॉसफेट लगा हुआ है, इससे मिलता है, यानी इसके सोर्स से सप्लाई ड्रेन पर आती है, ड्रेन से यहाँ 3.3 मिलेगा और 1.8 यहाँ से आउट होगा। और ये जो 5 वोल्ट यहाँ से इन होती है वो इस वाले जो है मॉसफेट के थ्रू इन होती है, तो यहाँ पर सोर्स पे 5 वोल्ट इस ड्रेन पे पहुँचेंगे, उसके बाद यहाँ मिलेंगे और ये सर्किट कंप्लीट होगा। लेकिन सर्किट कंप्लीट नहीं हो पा रहा है और इसी वजह से सेट हमारा ऑन नहीं हो रहा है। तो जैसे कि आपने देखा इसके सभी बेसिक जो है सप्लाई बन रही है, लेकिन फिर भी सेट ये ऑन नहीं हो पा रहा है। तो इस कंडीशन में अधिकतर हमने देखा है कि MI के सेट जो भी एंड्रॉयड हैं या और भी जो सेट एंड्रॉयड रहते हैं उनके अंदर जो है BGIC लगी रहती है, जिनके अंदर ड्राई सोल्डरिंग की दिक्कत सबसे ज़्यादा आती है। तो इसको एक बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ हम लोग हल्का सा हीट करेंगे। हीट करने का प्रोसेस क्या है कि आपको एक अच्छी क्वालिटी की SMD machine अपने पास होनी चाहिए, जिसको टेम्परेचर आपको लगभग 250 260 के आसपास रखना है। और गन को जितनी भी BGIC इसमें आपको दिख रही है, चाहे उसकी मेमोरी है या UMC है और मेन प्रोसेसर, इसको आपको हल्का हीट करना है 10 से 15 सेकंड तक, और उसके बाद नॉर्मल ठंडा होने देना है। उसको फिर चेक करना है कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं होती है। चलिए तो हम लोग इसको एक बार ड्राई होल्ड करने देखते हैं। आप देखते हैं हमारा टेम्परेचर 250 हमने सेट किया हुआ है, और उसके बाद भी एक बार हीट को अपने हाथ पे आप एडजस्ट कर लीजिए, और उसके बाद आपको एक एक करके इस तरीके से थोड़ा नज़दीक से दिखाइए, देखिए साइड से मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। इस तरीके से आपको इन IC को हीट करना है, और फिर ये जो है काफ़ी मोटी इस पर जो है शीट लगी हुई है प्रोसेसर के ऊपर, तो इसको आपको अच्छे से करना है। आप बैक साइड से भी कर सकते हैं जैसे आपको सहूलियत हो। तो फिलहाल हम लोग ये जो बाहर आउटर में लगी हुई हैं इन्हीं को ट्राई सोल्ड करेंगे, क्योंकि इसके ऊपर तो ऑलरेडी पिन लगी हुई है, इनमें दिक्कत कम आती है। इससे नहीं होगा तो हम लोग फिर CPU को ट्राई करेंगे। तो आप 10 से 15 सेकंड तक ऐसे करते रहेंगे, और हो सकता है तो जितने भी रेगुलेटर हैं एक बार इनको भी आप हल्का सा ड्राई कर लेंगे इस कंडीशन में, क्योंकि थोड़ा डस्ट मॉइस्चर की वजह से भी कभी कभी दिक्कत आती है। तो आप देख सकते हैं हमने इनको हल्का सा बस आपको गर्म करना है और SMD को ऑफ कर देना है, और अब इसे नॉर्मल अपने टेम्परेचर पे ठंडा होने देना है। उसके बाद हम इसको 5 मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे क्या कंडीशन है। चलिए इसे ठंडा होने देते हैं। तो लगभग 7-8 मिनट हो चुके हैं इसे ठंडा होते हुए। तो चलिए एक बार हम लोग पावर इन करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं। ठीक, आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको शायद कैमरे में ना दिखाई दे, लाइट आके जा चुकी है, जो कि इसका बूट सीक्वेंस है। अब हम यहाँ से ऑन ऑफ को प्रेस करेंगे और आप यहाँ देखते रहना, बैकलाइट अगर आती है तो सेट हमारा ऑन हो चुका है, नहीं आती तो सेट हमारा ऑन नहीं हुआ है। देखिए शायद आपको दिख रहा होगा यहाँ से बैकलाइट ऑन हो चुकी है और सेट हमारा ऑन हो चुका है। और इस तरीके से हमें इस सेट को रिपेयर करने में सफलता मिल चुकी है। मैं आपको एक बार डिस्प्ले भी शो करता हूँ। देखिए कम्प्लीटली इसे हम लोग बूट होने देंगे।
और इस तरीके से भी आप अगर सेट को समझेंगे तो आप इसे रिपेयर कर सकते हैं। यदि आप गलत डिसीजन लेंगे तो सेट आपका और भी ख़राब हो सकता है। तो प्रॉपर SMD की नॉलेज आपको होना चाहिए कि आपको SMD machine को कितना टेम्परेचर पर रखना है और किस तरीके से हीट करना है। आप देख सकते हैं ये परफेक्टली ऑन हो चुका है। तो एक बार हम लोग पावर डिस्कनेक्ट करेंगे और फिर से चेक करेंगे, क्योंकि इस कंडीशन में आपको कम से कम 2 या 3 बार इसको चेक करना होगा। तो आप यहाँ बैक साइड से देखते रहिए, बैकलाइट अभी ग्लो कर रही है, मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। पावर ऑफ लिखा हुआ आ चुका है और यहाँ से देखिए बैकलाइट ऑफ हो चुकी है। तो एक बार फिर से इसे ऑन करेंगे। ऑन ऑफ की को प्रेस कर दिया है हम लोगों ने और आप यहाँ देखते रहिए, देखो शायद बैकलाइट ऑन हो चुका है और आप यहाँ देख सकते हैं MIB लिखा हुआ आ चुका है। 3-4 बार आप इसे चेक करेंगे, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि एक बार हीट मारने से काम नहीं होता है, तो आपको फिर से प्रोसीजर अप्लाई करना पड़ेगा, दोबारा से करना पड़ेगा। और किसी वजह से अगर इस तरीके से भी होता है तो हमको ये जो भी इसकी मेमोरी IC लगी हुई है, BGIC, चाहे वो इसका प्रोसेसर है या मेमोरी IC है या इसकी फ्लैश है या eMMC IC है, तो इन्हें हमें रिवॉल्व करना होता है, यानी निकाल के इसको दोबारा से बॉल बना के फिर से लगाना होता है। तो बहुत जल्दी ऐसी वीडियो भी हमारे चैनल पर आपको मिलेंगी जिसमें सभी एंड्रॉयड की सीरीज हम लोग लाने वाले हैं। तो जितने भी एंड्रॉयड सेट मार्केट में भी उपलब्ध हैं उन सभी की eMMC की प्रोग्रामिंग और IC reballing हम लोग दिखाने वाले हैं। तो यदि आप भी ये सब चीज़ सीखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाएं जिससे लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहें। और यदि आप हमारे यहाँ से ऑनलाइन या ऑफलाइन ट्रेनिंग चाहते हैं तो नीचे दिए नंबर पर कॉल या SMS कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो आप देख सकते हैं एक बार हमारा टीवी अभी परफेक्टली वर्क कर रहा है और इसको फिर भी हम लोग 2 से 3 घंटे अपने वर्कशॉप पे चेक करेंगे, उसके बाद ही कस्टमर को देंगे। धन्यवाद।